Hello friends, welcome back to NSK Gyan. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे Vivo S6 5G smartphone के बारे में, जो कि 31 मार्च को चाइना के अंदर लॉन्च होगा। और दोस्तों, उसके दो या तीन हफ्ते बाद ये स्मार्टफोन इंडियन मार्केट में भी लॉन्च होगा, जिसमें आपको मिलेगा 48 मेगापिक्सल का quad camera setup, Exynos 980 का चिपसेट एंड 4500 mAh की बैटरी। तो चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं Vivo S6 5G smartphone के बारे में कि इसमें आपको क्या-क्या नए फीचर्स देखने को मिलेंगे और क्या होगी इसकी indian price और कब तक ये फ़ोन इंडियन मार्केट में लॉन्च होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करते हैं इसकी डिज़ाइन से। तो इसमें आपको ग्लास बैक देखने को मिलेगा, जो कि ग्लॉस ग्रेडियंट फिनिशिंग के साथ आएगा। एंड इसके साथ ही आपको बैक साइड में quad camera setup with LED flash भी देखने को मिलेगी। और अब बात करते हैं इसकी डिस्प्ले के बारे में। तो दोस्तों, इसमें आपको 6.4 इंचेस की full H D plus super AMOLED display देखने को मिलेगी, जो कि water drop notch display panel होगा, जिसका रेजुलेशन होगा ten eighty by twenty three forty pixel. और इसके साथ ही आपको मिलेगा इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर और सेल्फी के लिए 32 मेगापिक्सल का डॉट नॉच सेल्फी कैमरा। और इसकी स्क्रीन को प्रोटेक्ट करने के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलेगा। एंड अब बात करते हैं इसके कैमराज के बारे में। तो दोस्तों, इसके बैक साइड में क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जिसका प्राइमरी सेंसर 48 मेगापिक्सल का होगा एंड 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस होगा, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसिंग सेंसर होगा और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस होगा। वहीं पर अगर बात करें इसके फ्रंट कैमरा के बारे में, तो दोस्तों इसके फ्रंट में आपको 32 मेगापिक्सल का डॉट नॉच सेल्फी कैमरा भी देखने को मिलेगा। और अब बात करते हैं इसके प्रोसेसर के बारे में। तो दोस्तों, इसमें आपको Exynos 980 का प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जो कि एक 5G चिपसेट है। एंड अब बात करें इसके ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में, तो दोस्तों इसमें आपको out of the box Android 10 का सपोर्ट देखने को मिलेगा, जो कि फनटच OS 10 पर रन करेगा। और अब बात करते हैं इसकी बैटरी के बारे में। तो दोस्तों, इसमें आपको 4500 mAh की बैटरी देखने को मिलेगी, जो कि सुपर फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करती है। और 33 वाट का सुपर फास्ट चार्जर आपको बॉक्स के ही अंदर देखने को मिलेगा। और इसके साथ ही आपको type C port, 3.5 mm audio jack and face unlock जैसे फीचर्स भी देखने को मिलेंगे। एंड अब बात करते हैं इसके रैम वेरिएंट के बारे में। तो दोस्तों, ये स्मार्टफोन दो रैम वेरिएंट में लॉन्च होगा, six G B plus one twenty eight G B, eight G B plus two fifty six G B. And अब बात करते हैं इसकी प्राइस एंड लॉन्च डेट के बारे में। तो दोस्तों, इंडियन मार्केट में इसके बेस वेरिएंट की यानी कि six G B plus one twenty eight G वाले वेरिएंट की प्राइस होने वाली है बीस से पच्चीस हज़ार रुपये के बीच। और दोस्तों, ये स्मार्टफोन 31 मार्च को चाइना के अंदर लॉन्च होगा, उसके बाद ये इंडियन मार्केट में लॉन्च होगा। तो होप करता हूँ कि आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगी होगी। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, और मेरे चैनल पर अभी नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए।